Hello friends, welcome to my channel education with Gaurav. मेरे इस चैनल पर एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है दोस्तों। और uttrakhand LT की जो हम तैयारी कर रहे थे दोस्तों, और उसमें थोड़ा लेट हो गई यार वीडियो वीडियो डालने में। आजकल थोड़ा मेरी तबीयत भी ठीक नहीं थी और एक तो होली वगैरह भी आ गई, तो इस वजह से थोड़ा बिजी कार्यक्रम हो गया और इस वजह से मैं वीडियो नहीं डाल पा रहा हूँ। लेकिन कोई बात नहीं दोस्तों, अब हो चुका है जो कुछ होना था, होली वगैरह सब निपट चुकी है। तो आज से अब हम रेगुलर जो है वो वीडियोज़ में डालूँगा, ठीक है। तो हम teaching aptitude pedagogy को दोस्तों कवर कर रहे हैं एलटी के लिए, तो आप लोग मेरे साथ बने रहिए। सब लोग जो भी नए आ रहे हैं चैनल पर व्यूअर्स, वो सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि आने वाले टाइम में हम इस चैनल के ऊपर जो है पूरे के पूरे टॉपिक्स को डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो इसलिए आप निश्चिंत होकर रहिए और आराम से अपना पढ़ते रहिए, क्योंकि सब्जेक्ट उसमें आपको पता है सब्जेक्ट आना है और पेडागोजी आना है, सब्जेक्ट भी काफ़ी वास्ट है, तो आप अपना सब्जेक्ट पे फोकस कीजिए और बाकी चीज़ें जो है वो मैं पढ़ा ही रहा हूँ, ठीक है। तो और अगर आप लोग नोट्स वगैरह बनाना चाहते हो तो आप लोग वीडियो को देखकर खुद ही नोट्स बना सकते हैं। तो चाहे तो आप खुद बना लें नोट्स, चाहे तो आप मैं मैंने जो ये हैंड रिटन नोट्स बनाए हैं ये मैं लगातार आपको प्रोवाइड करता रहूँगा, लेकिन उसके लिए आपको फ़ीस देनी होगी। टू हंड्रेड रुपीज़ इसके लिए फ़ीस मैंने रखी हुई है, ठीक है। तो जो लोग चाहते हैं कि मैं उनको लगातार पीडीएफ प्रोवाइड करता रहूँ सारे टॉपिक्स के हैंड रिटन नोट्स, तो वो लोग मुझे फ़ीस प्रोवाइड फ़ीस पे कर दें और गूगल पे फ़ोन पे जो भी आप करते हो उसके माध्यम से मैं मेरे व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट कर लेना। ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, यहाँ पर आप कांटेक्ट कर लीजिए, उसके बाद मैं आपको बता दूंगा कि आपको क्या करना है, ठीक है। बाकी आप अगर आप खुद से आप मेहनत करते हैं तो वो तो और अच्छी बात है, है ना। किताबों से पढ़ के इधर उधर से जहाँ से भी आप करते हैं वो बहुत अच्छी बात है। मैं आपको नोट्स वगैरह जो भी और भी नोट्स मेरे पास होंगे वो मैं आज आपको प्रोवाइड करवाऊँगा, ओके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं हमारा आज का सेशन। तो हमने पहला टॉपिक तो पढ़ ही लिया था, लेकिन हम आज जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो है शिक्षा के प्रति अभिवृत्ति। ये तीसरा टॉपिक आपके एलटी के सिलेबस के अंदर है दोस्तों। और इस, इस टॉपिक के अंदर बेसिकली क्या आता है, इसमें बेसिकली आपके टीचिंग जो मेथड्स होते हैं, स्किल्स होती हैं, ये चीज़ें इसके अंतर्गत आती हैं, ओके। तो ऐसा नहीं है कि इसमें कोई बहुत ऐसी दुनिया से अजूबा चीज़ आ जाती है, इसमें आता वही है teaching skills, टीचिंग जितने भी मेथड्स होते हैं, ये सारे रूल्स जितने भी होते हैं आपने पढ़े होंगे कि आ, आ, चलो आगे जाके ही मैं इसको बताता हूँ। फिलहाल हम शुरू करते हैं हमारा आज का सेशन, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। तो जैसे कि मैंने बताया, हम सबसे पहले बात करेंगे शिक्षण कौशल यानी कि आपका teaching skills की। तो इसमें हमने बात की कि टीचिंग स्किल होती क्या है। टीचिंग स्किल ये होती है कि जो स्कूल का एक कंट्रोल्ड वातावरण होता है, नियंत्रित वातावरण होता है, इसके अंदर जो टीचर होता है वो अलग-अलग छोटी-छोटी स्किल्स का प्रयोग करता है, जिसके माध्यम से वो अपनी टीचिंग को इफेक्टिव बनाता है। तो उन्हीं को हम टीचिंग स्किल कहते हैं या तकनीकी कहते हैं, चाहे टेक्निक कह लीजिए, स्किल कह लीजिए, एक ही बात है, ओके।
अब इसमें कुछ स्किल्स हैं, उसके बारे में हम बात करेंगे। सबसे पहला जो स्किल्स इसके अंदर होता है वो होता है, आपने ये बीएड के दौरान भी पढ़ा होगा, वो होता है सेट इंडक्शन, यानी कि पाठ परिचय का कौशल, पाठ का परिचय देने का कौशल। इस कौशल में क्या होता है बेसिकली, इस स्किल के द्वारा जो है बच्चे के पूर्व ज्ञान को नए ज्ञान से कनेक्ट करते हैं। तो सबसे पहले उसके पूर्व ज्ञान, पूर्व जो उसका जो प्रीवियस नॉलेज होता है उसके बेस्ड पर उसका क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और उसके बाद मेन प्रकरण पर आने के लिए उसको कई तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। उसके बाद जब वो एक के बाद एक श्रृंखलाबद्ध तरीके से एक सीरीज में जो है उससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तीन या चार क्वेश्चंस, तब जाके जो है मेन प्रकरण जो है वो खुद ब खुद बच्चा जो है वो बोलता है और उसके बाद हम मेन टॉपिक जो है उसको शुरू करते हैं। ओके, यानी कि हम डायरेक्ट नहीं पढ़ाते हैं, बल्कि उसके लिए हम क्या करते हैं, कुछ इस तरह की इंट्रोडक्टरी, कुछ इस तरह की चीज़ें कनेक्ट करके बताते हैं ताकि हम वो उस टॉपिक तक बच्चा खुद ब खुद पहुँचे। इसी से क्या होगा, उसका जो पूर्व ज्ञान होता है उसका नए ज्ञान से कनेक्शन बन जाता है कि पूर्व में उसने क्या सीखा था और अब वो क्या सीखने जा रहा है। ओके, नेक्स्ट है हमारे पास उद्दीपन परिवर्तन, यानी कि स्टिमुलस, स्टिमुलस वेरिएशन। इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर जो अध्यापक होता है वो विभिन्न प्रकार के जो अपने हाथ, पैर या मुंह या आंखों से इस प्रकार के इशारे करता है जिससे कि छात्र जो है वो क्लास के अंदर बोर ना हो। साथ के साथ क्लास के अंदर जो है वो कंट्रोल करने के लिए भी इन इशारों का प्रयोग वो करता है, या वो क्लास के अंदर जो है वो कक्षा को जीवंत बनाए रखने के लिए अलग-अलग कभी-कभी वो मुस्कुरा भी देता है, है ना। तो ये सारी की सारी चीज़ें जो है वो इसके अंदर आती हैं, मतलब उद्दीपन के अंदर, स्टिमुलस के अंदर आती हैं, बच्चों को एक मोटिवेशन देने के काम आती है और उससे बच्चे और ज़्यादा एक्टिव होते हैं क्लास के अंदर। ओके, <clears throat> फिर नेक्स्ट है आपके पास प्रोबिंग क्वेश्चंस, यानी कि बूझने वाले प्रश्न। तो बूझने वाले प्रश्न यानी कि प्रोबिंग क्वेश्चंस क्या होते हैं, इन प्रश्नों के माध्यम से या इनके द्वारा जो अध्यापक होते हैं वो छात्र, जो छात्र होते हैं, अध्यापक छात्र होते हैं या जो भी छात्र होते हैं वो पाठ की गहराई तक जाने के लिए मजबूर करता है। यानी बेसिकली इसमें यह है कि बच्चे को सोचने पर इन, इन क्वेश्चंस के माध्यम से मजबूर करता है टीचर। उसके लिए वो क्या करता है, बस एक छोटा सा हिंट या एक क्लू उसके बारे में दे देता है प्रकरण के संबंधित, और उसके बाद बच्चा खुद ब खुद उसमें अपने दिमाग का इस्तेमाल करके क्वेश्चन जितने ज़्यादा से ज़्यादा जो है उस पर बन सकते हैं और तब जाके मेन जो है वो चीज़ें पढ़ाई जाती हैं। तो अगर बच्चे बिल्कुल भी नहीं कर पा रहे हैं तो उसमें थोड़ा बहुत जो है क्लू भी देना पड़ता है टीचर को। तो ये है बूझने वाले प्रश्न यानी कि प्रोबिंग क्वेश्चंस, एक तरह से आप रीजनिंग कह सकते हैं इसको, है ना। उसके बाद नेक्स्ट है आपके पास है उदाहरण देकर स्पष्टीकरण। तो ये तो हम सब जानते हैं कि हमें कोई भी चीज़ होती है उसको, उसका ज़्यादा जो स्पष्टीकरण होता है, उसका ज़्यादा जो एक्सप्लेनेशन होता है वो देने के बजाय हमें उसके बेस पर अगर हमने एक एग्जाम्पल दे दिया या एक से ज़्यादा एग्जाम्पल हम दे देते हैं तो वो क्रिस्टल क्लियर वो चीज़ें हो जाती हैं। तो ये कुछ बातें हैं, आगे चलते हैं।
फिर नेक्स्ट होता है आपके पास क्लोजर या समापन। तो दोस्तों क्लोजर भी बहुत अपने आप में इंपॉर्टेंट रखता है। क्लोजर जो है वो इंपॉर्टेंट रखता है। जैसे क्लोज देख लेते हैं इसमें क्या है। क्लोजर से तात्पर्य हमें पाठ का ऐसा समापन करना है जिसके द्वारा नवीन ज्ञान की उत्सुकता बनी रहे तथा इस कौशल के द्वारा व्याख्यान, प्रदर्शन आदि का सारांश भी प्रस्तुत किया जाता है। ओके, तो बेसिकली ये होता है कि जिस प्रकार से जैसे आप देखते हैं कि टीवी जो सीरियल्स होते हैं उसमें वो किस प्रकार से करते हैं, है ना। लास्ट का लास्ट का जब जो लास्ट मतलब लास्ट कड़ी आती है उसके अंदर वो देखते होंगे कि किस प्रकार से दिन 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 आवाज़ आती रहती है, है ना। और उसके बाद अचानक से उसमें दिखाते हैं कि कैसे मतलब जो जो वैम्प है सीरियल के अंदर वो छोटी बहू के खाने में खीर मिल खीर में जहर मिला रही है, है ना। तो उससे जनता जो है वो अब परेशान हो जाते हैं कि भाई अब जहर मिला दिया, अब क्या होगा, है ना। अगली बार मतलब वो वो खाएगी, उसका बच्चा मर जाएगा या ज़िंदा रहेगा, ये सब चीज़ें जो है वो घर के औरतों के बारे में मतलब उनके दिमाग में ये सब चीज़ें चलने लगती। तो इससे उनके ए, उनका एक एक्साइटमेंट लेवल होता है नेक्स्ट एपिसोड को देखने के लिए। और उसी टाइम पर आप देखते हैं अचानक से तेज़ हवा चलती है ऐसे धुड़ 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 करके, और वो अचानक से वो दीपक जो है वो बुझ जाता है। उसके बाद उनको पूरा पूरा हंड्रेड परसेंट श्योर हो जाता है अब अनहोनी होने वाली है। तो खैर इस तरह की चीज़ें जो है वो बर्दाश्त कैसे करते हैं लोग पता नहीं। लेकिन दोस्तों ये होता है कि आपका जो नया चीज़ है उसको किस प्रकार से हम उसकी उत्सुकता बनाए रखें, उसलिए उसके लिए जो है पिछला जो पार्ट है उसको इस प्रकार से बनाना होता है, उसका क्लोजर इस प्रकार से करना होता है। अगर हम बीच में उसको छोड़ रहे हैं तो कि अगले क्लास के लिए बच्चा और ज़्यादा एक्साइटेड हो। ओके, फिर नेक्स्ट है आपके पास व्याख्यान यानी कि लेक्चर। तो लेक्चर तो हम जानते हैं कि लेक्चर जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है और इसको हम क्या कहते हैं, संप्रेषण कौशल यानी कि कम्युनिकेशन स्किल भी कहते हैं। जितना ज़्यादा जो है बच्चा बच्चे का इफेक्टिव जो है टीचर जो है कम्युनिकेशन में होता है, जितना अच्छे तरीके से वो अपने बात को रख पाता है, उतना ही बच्चे जो हैं वो ध्यान से सुनते हैं, मंत्रमुग्ध होकर सुनते हैं और उधर इधर उधर उनका ध्यान नहीं जाता है, है ना। फिर उसके बाद नेक्स्ट है आपके पास व्याख्या कौशल, स्किल ऑफ एक्सप्लेनिंग। तो ये भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। टॉपिक्स को पढ़ने के साथ साथ उसको एक्सप्लेन करना ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जब तक हम एक्सप्लेन नहीं करेंगे तब तक जो है हमारे स्किल का पता नहीं चलेगा, है ना। क्यों, कब, कैसे, इन सब चीज़ों की व्याख्या जो है वो करना स्किल के अंदर आता है, व्याख्या कौशल के अंदर। और कोई भी डाउट जो है वो स्टूडेंट के मन में न रहे, ये भी श्योर करना है। उसके बाद नेक्स्ट है आपके पास श्यामपट्ट का प्रयोग यानी कि यूज़ ऑफ ब्लैक बोर्ड्स। तो ब्लैक बोर्ड का प्रयोग उसमें भी एक प्रमुख टीचिंग स्किल आता है। अब आप कहोगे इसमें क्या स्किल है, इसमें स्किल है किस प्रकार से जो है कोई टॉपिक कितना बड़ा है कितना छोटा है, उसके हिसाब से ब्लैक बोर्ड को दो पार्ट में बांट के देखना है या एक सिंगल में लिखना है, कितना बड़ा फिगर बनाना है कितना छोटा बनाना है, क्या कौन से कलर की चौक यूज़ करनी है, तो ये सारे स्किल आपके आते हैं इसके अंदर। ओके, उसके बाद नेक्स्ट है दृश्य श्रव्य सामग्री का प्रयोग, use of audio visual aids. तो friends audio audio visual aids जो, जो होती है वो सारे जितने भी एड्स होते हैं उसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो यही होती है ऑडियो विजुअल एड। तो क्योंकि इसमें ज़्यादा सबसे ज़्यादा जो इंद्रियां होती हैं, ऑर्गन्स होते हैं, वो एक्टिव होते हैं, तो इस वजह से ये सबसे ज़्यादा अच्छी एड मानी जाती है और इसके माध्यम से जो है पाठ को और ज़्यादा इंटरेस्टिंग बना के प्रस्तुत करके दिखाया जा सकता है। क्योंकि अगर उसके जो चीज़ पढ़ाई जा रही है उसका अगर डेमोन्स्ट्रेशन भी मतलब उसको दिखा भी दिया जाए तो सुन के या देख कर अगर उसने देख लिया तो बच्चे के दिमाग में वो चीज़ लॉन्ग लास्टिंग हो जाती है। फिर नेक्स्ट आपके पास कक्षा प्रबंधन का कौशल, स्किल ऑफ क्लास मैनेजमेंट। तो क्लास जो मैनेजमेंट करने का एक स्किल जो है वो भी आपके अंदर होना ज़रूरी है और उसके अंदर आपके आपके अंदर ये क्षमता होनी ज़रूरी है कि आप क्लास को लगातार एंगेज करके रखें। उसके लिए आप क्या करें, बच्चे को किसी न किसी काम के अंदर इस प्रकार से लगा के रखें कि वो बोर भी ना हो और उसका मन भी लगा रहे। तो ये सब चीज़ें जो है कैसे करनी है, किस प्रकार से क्लास का नेतृत्व करना है, ये सारी स्किल भी कक्षा प्रबंधन के अंतर्गत आती हैं और कक्षा के ऊपर आपका पूर्ण कंट्रोल जो है वो चीज़ होनी ज़रूरी है। अगर पूर्ण कंट्रोल नहीं है तो तब इस स्थिति में अनुशासनहीनता हो सकती है। उसके बाद नेक्स्ट है आपके पास छात्रों की भागीदारी में वृद्धि का कौशल, skill of increasing pupils participation. तो भाई छात्र जो हैं वो किस प्रकार से, क्योंकि चाइल्ड सेंटर Education में छात्र ही इंपॉर्टेंट है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, छात्र का ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेशन करवाना पड़ेगा और ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेशन जब होगा तभी उसका ज़्यादा से ज़्यादा डेवलपमेंट होगा। तो उसके लिए हमें क्या कर सकते हैं, कुछ ऐसी क्रियाएं करने पड़े करनी करनी होती है जिससे, ये क्या हो गया, कुछ ऐसी क्रियाएं करना कर, करता है कि छात्रों की जो प्रतिक्रिया है वो स्वयं ही बढ़ जाती है, है ना। यानी कि जो ये होता है आपका पीपल्स का पार्टिसिपेशन अगर हमें बढ़ाना है तो टीचर को इस प्रकार की जो एक्टिविटीज़ हैं वो करवानी पड़ेगी ताकि ज़्यादा मैक्सिमम बच्चे उसमें पार्टिसिपेट कर पाएँ और जो रोचक जो घटना है उसका अगर विवरण सुना दिया तो उसके बारे में उस जो है बच्चा ज़्यादा अच्छे तरीके से एक तरह से एक्टिव रहेगा और दूसरा बच्चों को लगातार अच्छे तरीके से रिइंफोर्समेंट देना। फिर उसके बाद है छात्रों के ध्यान देने योग्य योग्य व्यवहार को पहचानना, रिकॉग्नाइजेशन अटेंडिंग बिहेवियर। तो एक प्रभावशाली शिक्षक बहुत ही संवेदनशील होता है, वह छात्रों के व्यवहारों का पर भी ध्यान, जो छात्र के व्यवहार होते हैं इंडिविजुअल बिहेवियर, उन पर वो ध्यान देता है तथा इस प्रकार उसकी कक्षा में कोई भी छात्र उपेक्षित महसूस नहीं करता है। तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये भी है कि टीचर जो है अटेंटिव हो, ऐसा ना हो कि किसी दो चार बच्चे जो हैं उन पे ही ध्यान है, बाकी बच्चे बाहर में जाएं, ऐसा नहीं होना चाहिए, सबके साथ अटेंटिव बिहेवियर होना चाहिए। फिर उसके बाद नेक्स्ट मौन तथा अशाब्दिक उद्दीपन, साइलेंस तथा non verbal non verbal cues. तो इसमें ये होता है कि आप कुछ शब्द ऐसा होता है कि पढ़ाते पढ़ाते आप आसानी से जो है वो कुछ सेकंड के लिए चुप भी हो जाते हैं बीच में। तो उससे क्या होगा, जब अचानक से आप चुप हो जाएंगे तो क्लास के अंदर जो बातें करने वाले होते हैं वो पकड़े जाते हैं। तो ये भी आपका एक स्किल है कि आप किस प्रकार से बच्चों को बिना कुछ ज़्यादा डांटे और कैसे क्लास को चुप भी करा सकते हैं, और इसके माध्यम से आप आसानी से उन बच्चों की भी धरपकड़ कर सकते हैं जो बातें करते हैं या कोई गलत काम करते हैं उस तरीके से। तो ये है। नेक्स्ट उसके बाद है आपके पास प्रश्न पूछने का कौशल। तो ये भी एक कौशल होता है कि किस प्रकार से क्लास के जो लास्ट के अंदर जो पाठ पढ़ने के बाद हम किस प्रकार से पुनरावृत्ति प्रश्नों को पढ़ें या रिकैप्चुलरी क्वेश्चंस उनको कहते हैं, तो उसको फटाफट जो है हम उनको, क्योंकि हमें याद भी वो चीज़ें होनी चाहिए कि फटाफट रिकैप्चुलरी क्वेश्चंस इसमें क्या हो सकते हैं। फिर नेक्स्ट आपके पास गृह कार्य देना, तो ये तो जाहिर सी बात है इस टीचिंग में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और गृह कार्य यानी कि होमवर्क आपका इस प्रकार से होना चाहिए जो कि आंतरिक अभिप्रेरणा देता हो, यानी कि अंदर से बच्चे को मोटिवेशन देता हो काम को करने के लिए। और होना चाहिए दूसरा विविधता युक्त, ठीक है ना, एक तो अंदर से इंटरनल मोटिवेशन वाला होना चाहिए, दूसरा विविधता। दोस्तों ये बातें आपको सिर्फ ऐसे लग रहा होगा कि ये क्या बकवास है, ये ये तो कोई पढ़ाने वाली चीज़ है, लेकिन दोस्तों जब एग्ज़ाम के अंदर ये स्टेटमेंट टाइप के बन के आते हैं उसके बाद जो है बहुत सारे बच्चे गलत करके आते हैं। लेक्चरर के एग्ज़ाम में मैंने जो है टीचिंग मेथड्स जो है वो बताए थे, लेकिन उसके बाद भी कई बच्चे गलत करके आए हैं। तो इस तरीके से होता है वहाँ पर कन्फ्यूज़न, तो इसलिए आपको कन्फ्यूज़न नहीं होना चाहिए। फिर नेक्स्ट है आपके पास नियोजित पुनरावृत्ति यानी कि प्लान रिवीजन। इसके अंदर क्या होता है, कभी-कभी जो है अध्यापक कठिन शिक्षण बिंदुओं या उसके किसी अंश को या छात्रों के किसी बढ़िया उत्तर को बार-बार दोहराता है। ऐसा करने से छात्रों को निश्चित रूप से लाभ होता है। तो दोस्तों नियोजित यानी कि प्लान्ड आप रिवीजन किस प्रकार से करा सकते हैं, जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है उनको किस प्रकार से रिवाइज करा सकते हैं, ये भी आपके स्किल के अंदर आता है।
फिर नेक्स्ट है आपके पास रीइंफोर्समेंट स्किल, यानी कि पुनर्बलन कौशल, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पुनर्बलन एवं या उसको पृष्ठ पोषण भी आप कहते हैं, है ना, फीडबैक। तो इसमें ये फीडबैक के किस प्रकार से दिया जा सकता है, छात्रों की जो अनुक्रिया होती है या रिस्पॉन्स होता है उसको अगर हमें और अच्छा करना है तो उसके लिए हमें उचित पुनर्बलन देना जरूरी है, उचित उनको रीइंफोर्समेंट देना जरूरी है। ये मैं पहले भी एक बार ये चीज़ बता चुका हूँ। तो ये तीन प्रकार से दिया जाता है, सकारात्मक, नकारात्मक और दंडात्मक। तो सकारात्मक यानी कि पॉजिटिव जब हम देते हैं तो उसमें हम किसी बच्चे को उसके जवाब पर हम उसके उसके लिए अच्छा अच्छा बोलते हैं कि वाह बहुत अच्छा किया ये, या बहुत अच्छा बोला इस प्रकार से, या वाह वाह इस तरीके से, कुछ इस प्रकार के जो वर्ड्स हैं वो इस्तेमाल करते हैं जिससे कि बच्चा अगली बार और ज़्यादा जो है उसका रिस्पॉन्स आपको देखने को मिलेगा, है कि नहीं? वो तो होता है ऐसा। और वो उस क्वेश्चन पर भी जो उसे नहीं भी आता है तो भी वो जवाब देने की कोशिश ज़रूर करेगा। वहीं दूसरा होता है आपका नेगेटिव रीइंफोर्समेंट, जिसमें कि जो है आप इस प्रकार से जो है बच्चे को बोल देते हैं कि नहीं बिल्कुल गलत बोला तुमने, या तुमने एग्जैक्ट वैसा ही बोलना है जैसे मैं मैंने सिखाया है, या ऐसा कि आपने बिल्कुल सही नहीं बोला है, आप बिल्कुल ख़त्म हो, आपसे कुछ नहीं हो सकता। तो ये होता है नेगेटिव रीइंफोर्समेंट। उसके बाद जो है बच्चा दोबारा आपकी क्लास में कभी भी उस प्रकार का रिस्पॉन्स देगा ही नहीं, है ना। ऐसा होता है क्योंकि बहुत सारे बच्चे होते हैं उन्हें आता है, उन्हें क्वेश्चंस भी आते हैं, उनका आंसर भी आता है, लेकिन वो उसके बावजूद भी चुप रहते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि उनके ओपिनियन को तो कोई मैटर करेगा नहीं, ऊपर से बेइज्जती अलग हो जाएगी, है ना। तो इस तरीके से ये गलत चीज़ें होती हैं। फिर तीसरा होता है आपका दंडात्मक। तो ये दंडात्मक जो है इसमें आपका शारीरिक और मानसिक दंड दोनों प्रकार से हो सकता है। तो दंडात्मक प्रकार के पुनर्बलन से हमें हमेशा बचना चाहिए। तो इस तरीके से ये हमारा विवेचन है और इससे हमें पता चलता है कि जो शिक्षण कौशल होता है, शिक्षण अभियोग्यता होती है, टीचिंग एप्टीट्यूड होता है, वो टीचिंग स्किल को इंक्रीज करता है और तभी एक व्यक्ति एक इफेक्टिव टीचर बन पाता है। ठीक है, अब हम आगे बात करने वाले हैं शिक्षण के कुछ सामान्य सिद्धांतों के बारे में, some basic principle of teaching, जिसमें कि आपके पास पहला है आपका म्यूएटिक थ्योरी। तो ये थ्योरी आपके दी गई है सुकरात के द्वारा या सोक्रेटिस जिसको आप कहते हैं। तो फ्रेंड्स आप जानते हैं पुरान प्राचीन यूनानी दार्शनिक हुआ करते थे सुकरात यानी कि सोक्रेटिस। तो इनका जो मानना था, इन्होंने जो है वो बेसिकली बात की थी कि ये आत्मा जो हमारी होती है ये पूरी अंदर ऑलरेडी हमारी जो आत्मा होती है, सोल होती है, वो ज्ञान से परिभूत होती है, यानी वो ऑलरेडी उसके अंदर पूरा नॉलेज का भंडार होता है, बस उसको बाहर निकाला जाता है किसके माध्यम से, प्रश्न उत्तर के माध्यम से, यानी कि क्वेश्चंस के माध्यम से। तो इसने इन्होंने जोर दिया कि किस प्रकार से ज़्यादा से ज़्यादा जो प्रश्न उत्तर हैं उनके माध्यम से अंदर के जो ज्ञान है उसको बाहर निकाला जाए। तो यही था आपके पास मायोटिक प्रिंसिपल।
और इसमें शिक्षक छात्रों से इस प्रकार से जो है क्वेश्चंस पूछते हैं कि उनका भूला हुआ ज्ञान जो चेतना, चेतन मन में आ जाता है। ओके, यानी कि जो उनके अवचेतन मन में है, अंदर है, वो आपके चेतन मन में किस प्रकार से आएगा, ये क्वेश्चंस के माध्यम से होता है। और यही बात सोक्रेटिस ने बोली थी। नेक्स्ट है आपके पास संप्रेषण का सिद्धांत, कम्युनिकेशन थ्योरी। तो ये थ्योरी क्या कहती है संप्रेषण का सिद्धांत? यह सिद्धांत शिक्षक द्वारा सूचनाओं, तथ्यों तथा विचारों को छात्रों तक भाषा की सहायता से संप्रेषित करता है। अध्यापक की संप्रेषण क्षमता, कम्युनिकेशन स्किल जितनी अधिक अच्छी होती है उतना ही अच्छा उसका इफेक्टिव टीचिंग होती है। ओके, तो ये है। और संप्रेषण कौशल के के माध्यम से ही जो अंतः क्रिया है यानी इंटरेक्शन है बच्चों के साथ टीचर का, वो ज़्यादा इंक्रीज होता है। नेक्स्ट है आपके पास परिवर्तन सिद्धांत यानी कि मॉड्यूलिंग थ्योरी। तो मॉड्यूलिंग कैसे होती है? मॉड्यूलिंग सिद्धांत क्या कहता है कि जो हमारा टीचिंग है उसका हमारा लक्ष्य है जो एक्सपेक्टेड बिहेवियर चेंज। ये मैंने आपको शुरुआत में भी बताया था कि जो हमारा मेन लक्ष्य होता है वो आवश्यक व्यवहार परिवर्तन होता है। उसके बाद नेक्स्ट है परस्पर पूछताछ की सिद्धांत यानी कि म्यूचुअल इंक्वायरी थ्योरी। तो फ्रेंड्स ये जो सिद्धांत है इसके अंदर जो है अध्यापक कक्षा कार्य के कार्य में शिक्षण नहीं बल्कि अधिगम के लिए परिस्थितियां पैदा करता है। तो ये बेसिकली ये मानते हैं कि भाई टीचर का काम शिक्षण नहीं बल्कि उन शिक्षण या उन सीखने के लिए परिस्थितियां क्लास के अंदर पैदा करना है। केवल उसका काम एक गाइड का है जो कि बच्चों को एक हिंट थोड़ा सा जो है बच्चे खुद करें और उनको केवल एक हिंट दे दे और उसके माध्यम से जो है वो समस्या वो खुद ही सॉल्व कर लें। तो ये इस प्रकार की जो है वो सिद्धांत ये कहता है। फिर उसके बाद नेक्स्ट है आपके पास क्रिया का सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ एक्टिविटी। तो ये सिद्धांत ये कहता है कि जो बच्चा है वो मैक्सिमम जो है वो उसको जो भी चीज़ें कराई जाए वो लर्निंग बाय डूइंग उसको एक्टिविटी के थ्रू कराई जाए, जिससे कि उसका जो ज्ञान है वो कभी नहीं भूला। जो जो चीज़ उसने कर दी तो वो कभी हम भूलते नहीं, जिस जगह पर हम चले गए तो वो कभी हम भूलते हैं, कभी नहीं भूलते। तो इसीलिए जो है अगर आप बच्चों को लर्निंग बाय डूइंग कराते हैं, उनको टूर विजिट के माध्यम से पढ़ाते हैं या कुछ इस तरीके से, तो वो ज़्यादा इफेक्टिव होता है। उसके बाद नेक्स्ट है आपका रुचि का सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ इंटरेस्ट। तो इसमें ये सिंपल सी बात है यार कि जो क्लास है उसको पढ़ाने से पहले हमें बच्चे के अंदर उस टॉपिक के लिए, उस लेसन के लिए जो है एक इंटरेस्ट पैदा करना चाहिए। और जब हम उसमें वो इंटरेस्ट पैदा करते हैं तो बच्चा खुद ब खुद जो है वो पार्ट को अच्छे तरीके से ग्रैब कर पाएगा। ओके, नेक्स्ट है आपके पास, और इसके लिए जो है क्या क्या किया जा सकता है, सहायक सामग्री के प्रयोग से पाठ को इंटरेस्टिंग बनाया जा सकता है। तो टी एल एम जो होती हैं हमारी, उनके माध्यम से हम क्लास को इंटरेस्टिंग बना सकते हैं। और आजकल तो अब मॉडर्न टेक्निक है तो उसमें स्मार्ट बोर्ड्स का यूज़ होने लग गया है। अभी तो बहुत सारे जो आदर्श स्कूल हैं उसमें स्मार्ट बोर्ड लग लग गया है। आने वाले टाइम में हो सकता है कि धीरे धीरे जो है बजट जो है ज़्यादा आएगा, तो फिर हो सकता है सारे स्कूलों में जो है वो स्मार्ट बोर्ड लग जाए। तो फिर आने वाले टाइम में टीचर को न केवल किताबी ज्ञान बल्कि टेक्नोलॉजी का भी ज्ञान होना पड़ेगा, ताकि वो खुद ब खुद किस प्रकार से जो ई लर्निंग है उसको करवा पाए। ओके, फिर नेक्स्ट है आपके पास जीवन से जोड़ने का सिद्धांत, principle of liking linking with life. तो इसमें तो ये आपका एन सी एफ जो 2005 था उसने भी ये बात कही है कि हमेशा बच्चे के जो ज्ञान है, क्लास के जीवन है, उसको बाहरी जीवन से जोड़ना है और उन स, उन टॉपिक्स के ऊपर या ऐसे एग्जाम्पल देने हैं या ऐसी चीज़ें बतानी है जो कि उसके रियल लाइफ से वो कनेक्ट कर पाए, तो तभी जाके वो ज्ञान ज़्यादा प्रभावी होता है। नेक्स्ट है आपके पास निश्चित लक्ष्य का सिद्धांत, यानी कि प्रिंसिपल ऑफ डेफिनेट एम। ये सिद्धांत क्या कहता है? तो ये सिद्धांत ये कहता है कि किसी भी जो क्लास है या पाठ है उसको पढ़ाने से पहले उसके जो ऑब्जेक्टिव्स हैं वो हमारे दिमाग में क्लियर होने चाहिए कि हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है इस क्लास को पढ़ाने का। तो ये है, और यही जब हमारे पास ऑब्जेक्टिव क्लियर है तब उसके अकॉर्डिंग हम अपनी शिक्षण जो रणनीतियां हैं, स्ट्रैटेजीज जिनको कहते हैं, उनका चयन करते हैं। नेक्स्ट है आपके पास चयन का सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ सिलेक्शन। तो ये सिद्धांत क्या कहता है, प्रिंसिपल ऑफ सिलेक्शन क्या कहता है? उद्देश्य के अनुसार पाठ्य सामग्री का चयन किया जाता है। जैसा उद्देश्य है उसी के अनुसार चयन होता है। कौन सा टॉपिक पहले पढ़ाना है, कौन सा बाद में पढ़ाना है, कौन सा छोड़ना है, कौन सा नहीं छोड़ना है, कौन सा अच्छी कौन से पे फिगर बनाना है, कौन से वो थियोटिकल में समझाना है, कौन सा आपके प्रश्न उत्तर में समझाना है, किस चीज़ को रहने देना है, किस चीज़ पर ज़्यादा जोर देना है, ये सारा चयन के सिद्धांत के अंदर आता है। ये भी एक टीचर को ही पता होना चाहिए, है ना, कोई बाहर से आने वाला तो है नहीं बताने के लिए। फिर नेक्स्ट है आपके पास नियोजन का सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ प्लानिंग। तो यहाँ पर तो सिंपल सी बात है, कोई भी हम प्लान पढ़ाने जाते हैं तो उसके लिए हमारा पूरी की पूरी तैयारी क्लास के अंदर होनी चाहिए और हम पहले से ही उस चीज़ के लिए तैयार हों। उसमें उठने वाले जो काउंटर क्वेश्चंस है उनके लिए भी हम पहले से अपना तैयारी करके जाएं, ताकि किसी भी प्रकार से हमें अपना जो एक आत क्या कहते हैं उसको, आत्मविश्वास यानी सेल्फ कॉन्फिडेंस, वो उसमें कोई कमी ना आए। ओके, फिर चलते हैं आगे। आगे अब दोस्तों हम बात करेंगे प्रमुख शिक्षण विधियों की, यानी कि टीचिंग मेथड्स की। तो आपके प्रवक्ता में भी बहुत सारे क्वेश्चंस इससे आए हैं दोस्तों। तो उसमें जो प्रमुख शिक्षण विधियां होती हैं, तो ये तो आपके लगभग सारे जितने भी टीचिंग एग्जाम्स होते हैं, फ्यूचर के अंदर भी आपके जो के बी एस वगैरह के जो एग्ज़ाम आएंगे डी एस एस बी में या कहीं और, तो उन सभी में टीचिंग मेथड्स जो हैं वो इस्तेमाल होता है, सॉरी उनसे क्वेश्चन आते हैं, और एज ए टीचर भी आपको ये चीज़ें पता होनी ही चाहिए।
फिर नेक्स्ट तो यहाँ पर देख लेते हैं हम क्या क्या चीज़ें हैं। सबसे पहला है इसमें मेथड कथा कथन विधि, स्टोरी टेलिंग मेथड। तो स्टोरी टेलिंग मेथड में आप बेसिकली बच्चों को क्लास के बीच में या प्रकरण के बीच में कोई महापुरुष, महान व्यक्ति या सूफी संत, समाज सुधारक या किसी भी प्रकार के कोई महान शासक या कुछ कुछ भी जो भी, या ज़रूरी नहीं आप इतिहास, भूगोल या इस तरह की चीज़ों से, या कोई भी आपके आसपास भी कोई इस प्रकार का एग्जाम्पल है जो कि बच्चों को मोटिवेट कर सकता है, वो आप सुना सकते हैं, उनकी आप कहानी सुना सकते हैं ताकि बच्चे उसको उनका उनका एक उत्साहवर्धन हो सके, है ना। जैसे फॉर एग्जांपल आप मॉडर्न चीज़ों को अगर ज़्यादा बताएंगे तो उससे ज़्यादा जो है वो फ़र्क पड़ता है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप बताएंगे कि अभी जो है किस प्रकार से जो है टेस्ला का जो सीईओ है एलोन मस्क, उन्होंने 11 साल की उम्र में जो है वो पहला सॉफ्टवेयर बनाया, उससे पैसा कमाया, फिर उसका इतनी बड़ी कंपनी खड़ी की, फिर खुद का जो है रॉकेट लॉन्च किया। आज की डेट में टेस्ला मोटर है, स्पेस एक्स है, इतनी सारी दोनों इतनी टॉप की कंपनियां उनकी चलती हैं। <coughs> तो ये प्रेजेंट का एक एग्जांपल है। तो ये भी एक मोटिवेटिंग बच्चों के लिए हो सकता है कि किस प्रकार से हम एक सफल इंसान बन सकते हैं। ओके, तो ये चीज़ें होती हैं कुछ। उसके बाद नेक्स्ट है आपके पास पाठ्य पुस्तक विधि यानी कि टेक्स्ट बुक मेथड। तो इसमें तो आप टेक्स्ट बुक को लगातार पढ़ाते हैं और उसके जो बिंदु होते हैं प्रमुख उनको एक्सप्लेन करते हुए चलते हैं। ओके, और साथ के साथ बच्चों को भी अवसर देते हैं कि वो आ, अपनी क्षमताओं का टेस्ट करें, क्योंकि उसके अंदर जितनी भी एक्सरसाइज वगैरह होती है उनको आप सॉल्व करवाते हुए चलते हैं। फिर नेक्स्ट है आपके पास व्याख्यान विधि यानी कि लेक्चर मेथड। तो जो व्याख्यान विधि है ये दोस्तों सबसे पुरातन विधि या परंपरागत विधि मानी जाती है, क्योंकि प्राचीन काल से इसी विधि से जो है टीचिंग होती आई है। इसमें जो है बेसिकली केवल बच्चों को जो टीचर होता है वो कुछ बिंदुओं पर लिख, मतलब अपना दिमाग में वो चीज़ें सब तैयार करके आता है और उसके बाद वो एक छोर से उनको पढ़ाना शुरू करके पूरा का पूरा एक्सप्लेन करते हुए चलता है और साथ के साथ बच्चों को उसमें काउंटर क्वेश्चंस जो होते हैं उसका भी जवाब देता है। तो ये होता है व्याख्यान विधि। बेसिकली जो बड़ी क्लासेस होती हैं उनके लिए ये अच्छी मानी जाती है और जो छोटी क्लासेस होती हैं उनके लिए अच्छी नहीं मानी जाती हैं, क्योंकि उन अमूर्त चीज़ों के बारे में सोचने का क्षमता बच्चों के अंदर थोड़ा कम होती है। ओके, तो इसीलिए ये बड़ी क्लासेस के लिए अच्छी मानी जाती है। फिर उसके बाद कठिन जो बिंदु होते हैं उसमें स्पष्ट करने होते हैं, तो मैंने बता दिया आपको। नेक्स्ट है आपके पास पाठ प्रदर्शन विधि यानी कि डेमोन्स्ट्रेशन मेथड। तो डेमोन्स्ट्रेशन नाम से ही लग रहा है डेमोन्स्ट्रेशन, तो आप क्या करेंगे केवल इन इन विधियों, इसमें क्या होगा कि अध्यापक जो है वो पाठ का कोई प्रकरण जो पढ़ाता है तो उसके संबंधित अगर उसे कोई चीज़ दिखानी है तो वो दिखा सकता है। जैसे फॉर एग्जांपल हमें हमेशा एक थ्योरेटिकल ही पढ़ाया जाता है कि भाई ये अम्ल है, ये ये क्षार है, ये एसिड है, ये बेस है और ये आपका लाल लिटमस को नीला कर देता है, ये नीले को लाल कर देता है और बच्चा दिमाग ख़राब कर देता है कि अब ये लाल का नीला हो गया, नीला का लाल हो गया। अब उस टाइम तो आपने बता दिया, एक, एक बारी के लिए याद भी रह जाएगा, लेकिन एग्जाम तक आते आते वो लाल नीला, नीला लाल इसी तरीके से होता रहता है। तो इसके बजाय अगर आप खुद ब खुद बच्चे के सामने दो प्रकार के, एक एसिड ले आएँ, एक बेस ले आएँ और अलग से एक लिटमस पेपर ले आएँ और उसको खुद ब खुद करके दिखा दें, यहाँ पर इस प्रकार से डुबा के और उसको कलर चेंज करके दिखा दें, तो वो चीज़ कभी भी बच्चा नहीं भूलेगा, वो उसे हमेशा ज़िंदगी भर याद रहेगी। तो ये होता है डेमोन्स्ट्रेशन, जब आप डेमो करके दिखाते हैं। फिर नेक्स्ट है आपके पास ट्यूटोरियल मेथड, यानी कि अनुवर्ग शिक्षण विधि। इस विधि में क्या होता है, पूरी कक्षा में जो है छात्रों को जो है उनकी योग्यता, उनकी कैपेबिलिटी के हिसाब से हम छोटे-छोटे अनुवर्ग यानी कि उनको पार्ट्स में बांट देते हैं और उसके बाद छोटे-छोटे जो समूह समूह होते हैं उनमें जो टीचर जो है इंडिविजुअली ध्यान दे पाता है कि भाई पर्टिकुलर ग्रुप है उसमें क्या बच्चे कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं, ठीक है ना, और उनकी समस्याओं को दूर कर पाता है। फिर नेक्स्ट है आपके पास प्रश्नोत्तरी विधि यानी कि क्वेश्चनिंग मेथड। तो इसके जो जन्मदाता हैं मैंने अगेन पहले बता दिया सुकरात, और वही मेथड है ये। सुकरात ने जो बोला कि आत्मा जो है वो ज्ञान से परिपूर्ण है, उसको बस बाहर निकालने की ज़रूरत है, और वो कैसे होगा, प्रश्नोत्तर के माध्यम से होगा और बच्चे की जिज्ञासा बढ़ाने की ज़रूरत है। ओके, फिर नेक्स्ट है आपके पास परिचर्चा यानी कि डिस्कशन मेथड। इसमें बेसिकली ये होता है कि छात्र आपस में और अध्यापक तथा छात्रों के बीच में किसी मुद्दे पर चर्चा की जाती है। कोई भी इश्यू है उसके बीच में एक डिस्कशन हो जाए। डिस्कशन में जो है वो किसी भी प्रकार से होता है, औपचारिक रूप से भी हो सकता है जिसमें पहले से ही बच्चों को टॉपिक बता दिया गया है कि भाई इस टॉपिक के ऊपर डिस्कशन होना है, या हो सकता है अनौपचारिक रूप से हो जाए, अचानक से आप बोल दें कि चलो ये टॉपिक है इस पर भाई अपना अपना कर दीजिए। तो उससे क्या होगा, बच्चों के अंदर एक तो लीडरशिप क्वालिटी आएगी, नेतृत्व की जो क्षमता होती है वो इंक्रीज होती है, और दूसरा के साथ के साथ वो अपने जो विचार होते हैं दोस्तों उनको एक्सप्रेस करने के लिए ज़्यादा प्रभावी होते हैं। और जितने ज़्यादा परिचर्चा होती है किसी चीज़ पर उतने ज़्यादा उसमें विचार निकल के आते हैं, जिससे कि बच्चे का खुद भी जो अंडरस्टैंडिंग लेवल है वो इंक्रीज होता है, चिंतन शक्ति उसकी इंक्रीज होती है, तार्किक चिंतन, लॉजिकल थिंकिंग उसके अंदर इंक्रीज होती है। फिर उसके बाद नेक्स्ट है आपके पास ह्यूरिस्टिक मेथड यानी कि अन्वेषण विधि। ये एग्जाम के अंदर कई बार पूछी जाती है। इसको दोस्तों वैज्ञानिक विधि भी कहा जाता है, खोज विधि भी कहा जाता है, अनुसंधान विधि भी कहा जाता है, और पता नहीं कितना कितना नाम है इसके। तो खैर सारे चीज़ें यही हैं कि इस विधि के अंदर छात्र जो है वो स्वयं क्या करता है, ज्ञान की खोज करता है और उसके सामने केवल वो परिस्थितियां पैदा की जाती हैं ताकि वो इन चीज़ों को करे, ठीक है। और इसमें बेसिकली बच्चा सीखता है किससे, ट्रायल एंड एरर जो मेथड है, ट्रायल एंड एरर, ये मेथड जो है वो थॉर्नडाइक ने दिया था, ये आपको पता होगा। तो थॉर्नडाइक ने ये मॉडल जो है टायर ट्रायल एंड एरर के अंदर ये चीज़ बताई है कि जब बच्चा बार बार प्रयास करता है तो उससे बार बार गलतियाँ होती हैं और अगली बार वो उस चीज़ को सही कर लेता है। तो उसी से इसी ये चीज़ें होती हैं। इस अन्वेषण विधि में बेसिकली समस्या दी जाती है, उसके बारे में बच्चा अपनी परिकल्पना का निर्माण करता है, यानी कि उसकी एक हाइपोथेसिस होती है उसके बारे में, फिर उस हाइपोथेसिस के बारे में ही आगे जो है चीज़ें इसमें होती हैं किस प्रकार से, जिसको एक तरह से रिसर्च मेथड कहा जाता है। ठीक है, तो दोस्तों ये था हमारा अनुसंधान विधि। नेक्स्ट है आपके पास प्रोजेक्ट मेथड यानी कि परियोजना विधि। परियोजना विधि जो है दी गई है किसके द्वारा, किलपैट्रिक के द्वारा। ये पूछा जाता है कि परियोजना विधि जो है वो किसके द्वारा दी गई, तो ये दी गई है किलपैट्रिक के द्वारा। और बेसिकली परियोजना विधि में हम जो है इस प्रकार के मुद्दों पर परियोजना यानी प्रोजेक्ट बनाने को देते हैं जो कि समाज के लिए और छात्र के लिए कोई प्रत्यक्ष उसके यूज हो या उसका हित हो, है ना। ऐसा अनाप शनाप प्रोजेक्ट नहीं दे देंगे हम, कोई काल्पनिक समस्या पर प्रोजेक्ट नहीं दे देंगे, बल्कि ऐसी समस्या पर देंगे जो कि रियल हो। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर पोल्यूशन हो रहा है तो किस प्रकार से लेस पोल्यूशन की वाली गाड़ी बनाई जा सकती है, या अगर पानी की को अगर सलाइन है तो उसको किस प्रकार से हम डिसलाइन करने के लिए फिल्टर बना सकते हैं, किस प्रकार सस्ती कॉस्ट वाला जो है हम यूवी फिल्टर बना सकते हैं। तो ये सारी की सारी चीज़ें क्या होगी, अगेन वही चीज़ होगी कि हमें व्यवहारिक चीज़ों पर प्रोजेक्ट देना पड़ेगा। और प्रोजेक्ट में बेसिकली एक तो ये होता है कि व्यवहारिक चीज़ों पर होता है, दूसरा बच्चे के अंदर एक ग्रुपिज्म यानी सामूहिकता की भावना बढ़ती है, मिलकर किस प्रकार से टीम वर्क किया जाता है वो चीज़ इंक्रीज होती है, तो समाजीकरण भी एक तरह से इससे हो जाता है। फिर नेक्स्ट है आपके पास भूमिका निर्वहन विधि यानी कि रोल प्लेइंग मेथड। तो रोल प्लेइंग तो आप जानते हैं यार, रोल प्ले, तो रोल प्ले आपको बीएड के अंदर भी दिया जाता है, आपने देखा होगा कि उसमें किस प्रकार से पूरा नाटक जो है वो सब करवाए जाते हैं। तो वो इसीलिए है कि बेसिकली आप किसी चीज़ को बच्चों में एक अलग-अलग उनको कैरेक्टर बनाकर उनके उनसे वो चीज़ रोल करवा कर करवाइए ताकि वो उस चीज़ को ग्रैब कर लें। कोई समस्या है उसके ऊपर बात करनी है तो उसका उसका एक नाटक उसका एक नाटक वाला वर्जन बना दीजिए। अब नाटक वाला वर्जन करने का मतलब ये नहीं कि आप बिल्कुल ही मतलब करण जौहर वाला स्कूल नहीं बनाना है वो, है ना। करण जौहर वाला स्कूल देखा है ना आपने, जिसमें पढ़ाई को छोड़ के बाकी सारे काम होते हैं, है ना। खैर वो वाला स्कूल तो हमें नहीं बनाना है, खैर हमें तो पढ़ाई करवानी है, लेकिन हाँ उसके साथ साथ हम कैसे जो है बच्चों को इस प्रकार से कुछ नाटक करवा पाएँ ताकि वो बच्चे उसमें खुद ब खुद एक्ट करके उन चीज़ों को सीख लें। तो ये कुछ हो सकता है चीज़ें, ठीक है।
फिर उसके बाद बच्चों की इससे क्रियाशील, आप सब जानते हैं यार, बच्चों के उससे क्रियाशीलता बढ़ेगी, उनकी एक्टिविटी बढ़ेगी, उनका विकास होगा, उनका बौद्धिक विकास होगा, सामाजिक विकास होगा, सोशल डेवलपमेंट होगा, कई तरह के विकास इससे एक तरह से हो जाएंगे और उनके अंदर स्किल्स भी डेवलप हो जाएंगी, नेतृत्व क्षमता बढ़ेगी, बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर होती हैं। उसका नेक्स्ट है आपके पास ब्रेन स्टॉर्मिंग। ब्रेन स्टॉर्मिंग यानी कि दिमाग खोल देना। तो ब्रेन स्टॉर्मिंग का मतलब दिमाग में जोर डालना। तो इसमें बेसिकली ये हो सकता है कि एक समस्या जो है बच्चों के सामने दी जाए और उस समस्या से संबंधित बच्चों को बता, एक साइंस, बेसिकली साइंस में ये यूज़ होती है कि आपने कोई चीज़ पढ़ा दी, उसके उसके बारे में एक क्वेश्चन करवा दिया साइंस या मैथ्स में, उसके बाद आपने उससे ही रिलेटेड कुछ थोड़ा अलग टाइप की प्रॉब्लम दे दी, तो उसमें क्या होगा, बच्चे कई तरह से सोचेंगे, उनका दिमाग लगाएंगे, रीजनिंग करेंगे और कई तरह के अलग अलग टाइप की चीज़ें करके लाएंगे। तो उस सभी प्रकार की जो चीज़ें हैं वो बच्चे के दिमाग को स्टॉर्म करने का काम करेगी, झाड़ू लगाने का काम करेगी, ठीक है। तो ये होती है ब्रेन स्टॉर्मिंग और बेसिकली साइंस और मैथ्स वगैरह के सब्जेक्ट में ये यूज़ होती है, ओके। फिर उसके बाद होती है आपका विचार गोष्ठी यानी कि सेमिनार। तो विचार गोष्ठी सेमिनार हम जानते हैं, इसमें भी वही होता है, बेसिकली एक टॉपिक होता है, उसके ऊपर समस्या होती है, उसमें अलग अलग प्रकार के जो लोग हैं वो अपने विचार रखते हैं। और इसमें एक और अलग बात क्या होती है कि इसमें आलोचनात्मक चिंतन होता है, यानी कि जो दूसरे बच्चे होते हैं आके वो किसी बात पर उनकी आलोचना करते हैं जो इस बात से वो सहमत नहीं है, तो उससे क्या होता है वो अपना लॉजिक रखते हैं और उससे उनके अंदर लॉजिकल थिंकिंग इंक्रीज हो जाएगी। और लास्ट में जो है जो निर्णायक करता होंगे वो बताते हैं कि किस प्रकार से जो निर्णायक विचार एक्चुअली में है कौन सा, ओके, यानी कि सही कौन सा है या क्या चीज़ इसका एग्जैक्ट होना चाहिए। तो इसमें जो है एक तो आप बच्चा जो है वो कई तरह की चीज़ें अगर ढूंढनी है उसे, अगर उसे आज़ादी के ऊपर या गांधी जी के ऊपर कई तरह के विचार ढूंढने हैं तो वो प्रयोगशाला का यूज़ करेगा, लाइब्रेरी जाएगा, उसके बारे में सर्च करेगा, पुस्तकालय में जाएगा, तो इससे उसका वहाँ जाना भी एक तरह से एक पॉजिटिव चीज़ हो जाएगी, ओके। फिर उसके बाद नेक्स्ट है आपके पास अभ्यास कार्य मेथड यानी कि ड्रिल मेथड। तो ड्रिल मेथड साइंस और मैथ्स में बेसिकली यूज होता है। हम बच्चे को ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्सेप्ट के बारे में रिवाइज करा के और उसका उसके बेस पर क्वेश्चंस या उसका एक ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यास करवाते हैं, और अभ्यास से कोई भी चीज़ परफेक्ट हो जाती है। आपने ये खुद भी कभी भी देखा होगा। तो थॉर्नडाइक ने भी ये बात बोली थी, आप जानते हैं, है ना। तो इसमें बेसिकली वही बातें लिखी हुई है कि अलग अलग तरीके से जो है हम काम करते हैं और उससे उस अनुप्रयोग करके सिखाते हैं और उससे वो और ज़्यादा मजबूत होता जाता है बच्चा, है ना।
तो ये है, और आत्मविश्वास उसका बढ़ता है, और ये सब चीज़ें तो हम जानते हैं यार, बता दिया मैंने ऑलरेडी। फिर नेक्स्ट है आपके पास गृह कार्यविधि, तो होम असाइनमेंट। तो ये कई प्रकार के जो असाइनमेंट हम क्लास के बाद जो है बच्चों को जोड़ देते हैं। और होम असाइनमेंट देने का मतलब ये होता है कि क्लास के जो ज्ञान है स्कूल घर, उसको घर, घर के ज्ञान से किस घर, ये कह रहा है कि गृह कार्य घर को स्कूल से जोड़ने के लिए दिया जाता है, है ना, यानी कि जो ज्ञान है उसका विस्तारीकरण किस प्रकार से हो उसके लिए। और इसमें भी कई कई प्रकार के गृह कार्य दिए जाते हैं, जैसे सूचना संबंधी होता है या कोई इन्फॉर्मेटिव कार्य दिया जा रहा है जिसमें कि बच्चों से बोला गया है कि आपने फलाने विषय पर ये सूचनाएँ कुछ एकत्रित करनी है और उसके बारे में आपने ढूंढ के लाना है। फिर समस्यात्मक हो सकता है, कोई समस्या दी गई है और उसको सॉल्व करके लाना है। फिर रटने वाले भी होते हैं कुछ होमवर्क जिसमें कि केवल बच्चे को एक चीज़ दे के बोला ये रट के लाना है, ये बिल्कुल हूबहू याद करके लाना है। तो इस प्रकार के होमवर्क कभी भी नहीं देने चाहिए। फिर उसके बाद है अध्ययनात्मक, इसमें बच्चे को टॉपिक पे किसी चीज़ पे ढूंढ के लाना होता है या निबंध लिख के लाना होता है, तो इसमें वो अध्ययन करना उसके लिए ज़रूरी हो जाता है। तो ये चीज़ें थी होमवर्क के अंदर की क्या क्या हो सकता है। फिर नेक्स्ट है आपके पास ब्लूम का स्वामित्व अधिगम, यानी कि ब्लूम का मास्टरी लर्निंग मेथड। ये क्या मेथड है? इस मेथड में बेसिकली क्या होता है, एक मिनट रुकिए। हाँ, तो इसमें क्या होता है दोस्तों, इसमें जो है अध्यापक जो है वो क्लास के अंदर जो है टेस्ट लेता है, फिर वो टेस्ट में देखता है भाई 85% या उससे ज़्यादा के अंक या एक जो भी मानक बनाया होगा उससे ज़्यादा अंक अगर जिन्होंने ले रखे, तो इसका मतलब उनकी मास्टरी हो चुकी है उस सब्जेक्ट के ऊपर, उस टॉपिक के ऊपर, तो उनको वो अलग करते हैं। और उसके बाद जो बाकी के बच्चे हैं उनका एक निदानात्मक परीक्षण यानी डायग्नोस्टिक टेस्ट जिसको कहते हैं वो करते हैं, और उसके बाद उनकी कमियों का पता लगाकर उनका एक रेमेडियल टीचिंग उनके लिए करते हैं, उपचारात्मक शिक्षण, और ताकि उनको उनका भी इंक्रीमेंट किया जा सके और उनका अगेन बाद में परीक्षण होता है। तो बेसिकली ये चीज़ें होती हैं, और ये हो सकता है कि इसमें जो एक्स्ट्रा क्लास होती है उसके उसमें उसके माध्यम से वो हो सकता है, क्योंकि जो बच्चे एवरेज से बिलो होंगे वो चीज़ें उन्हीं को जो है इतनी सारी दिक्कतें हो सकती हैं सीखने में। फिर नेक्स्ट है आपके पास इंडक्टिव मेथड, यानी कि आगमन विधि। तो आगमन और निगमन तो ये हम पहले से ही पढ़ते आ रहे हैं, सी टेट वगैरह में भी आप जानते हैं कितनी इंपॉर्टेंट होती हैं। तो मैंने पहले भी बताया था आगमन में और याद रखना है, तो आगमन में उदाहरण से आप नियम की ओर चलते हैं, है ना, उदाहरण देते हैं बच्चों को, या कोई एक्सपीरियंस आपने शेयर की, अपने लाइफ का जो है वो शेयर किया है, कोई भी घटना आपने अपने लाइफ की शेयर की, तो वो एक तरह से उदाहरण ही हुआ, है ना। और उसके बाद तब आप उसको बताते हैं कि अच्छा ये घटना जो है वो एक ये है, है ना। जैसा आपने एग्जाम्पल दे दिया घर के अंदर का कि भाई तुम्हारे घर के खिड़की से जो है धुआँ आता है, हाँ बच्चों ने बोला कि हाँ ठीक है आता है, तब आप बोल दिए अच्छा ये जो धुआँ आता है भाई ये टिंडल प्रभाव होता है। तब जो एक तरह से आपने नियम बाद में बताया उसके बारे में, एग्जाम्पल पहले दे दिया, ठीक है। तब आप टिंडल प्रभाव के बारे में पूरा एक परिभाषा और वो सब चीज़ें बताओगे, ओके नहीं। तो ये चीज़ें होती हैं शिक्षण के सूत्र के अंदर, और इसी को कहते हैं हम विशेष, विशिष्ट, विशिष्ट से और सामान्य की ओर चलना। फिर निगमन विधि में उसका ठीक उल्टा होता है डिडक्टिव मेथड, जिसमें कि नियम या कोई सूत्र, फॉर्मूला ये सब बता दिए जाते हैं और उसके बेस पर एग्जाम्पल्स जो है करवाए जाते हैं, उनके बेस पर क्वेश्चंस करवाए जाते हैं। चलिए आगे चलते हैं। आगे है आपके पास विश्लेषण विधि यानी कि एनालिसिस मेथड। तो एनालिसिस, एनालिसिस का मतलब ही होता है कि किसी भी चीज़ को, कोई बड़ी चीज़ है उसको छोटे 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 चीज़ों में टुकड़े टुकड़े काट कर अलग अलग तरीके से समझाना, और इसमें बढ़ा जाता है कहाँ से, अज्ञात से ज्ञात की ओर, अननोन टू नोन जो है वो चला जाता है हमेशा, ओके। अलग अलग जो खंड है उनमें तोड़ना। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर मैं अशोक के जीवन के बारे में अगर बताता हूँ तो मुझे बताना पड़ेगा कि पहले अशोक का जन्म कहाँ हुआ था, फिर जन्म हुआ तो किस साम्राज्य के अंदर हुआ था, है ना, उसके बच्चन के बचपन के बारे में, उसके माता पिता, ये सब चीज़ें बता दी। फिर उसके बाद उसके किस प्रकार से साम्राज्य मिला, किस प्रकार से साम्राज्य विस्तार किया, किस प्रकार से फिर कलिंग युद्ध हुआ, फिर उसके बाद उसका धर्म, उसका जो दिल है वो परिवर्तित हो गया, पिघल गया, वो सब चीज़ें। फिर टर्निंग पॉइंट के बाद हम बताएंगे कि उसने किस प्रकार से धम्म की नीति पर चल के काम किया, किस प्रकार से जो है अभिलेख गुदवाए, और लास्ट में हम निष्कर्ष करके वो चीज़ें बता देंगे कि हम इन सब के आधार पर बोल सकते हैं कि अशोक एक प्रतापी राजा या एक महान सम्राट था। तो ये सारी चीज़ें हमने बाद में उसको इकट्ठा कर दिया, तो इसी को कहते हैं विश्लेषण। उसके बाद है संश्लेषण यानी कि सिंथेसिस। तो सिंथेसिस में हम इसका ठीक विपरीत करते हैं, छोटे-छोटे चीज़ों में बांट के दे देते तो, करते हैं चीज़ों को, तो संश्लेषण, सॉरी संश्लेषण में हम इकट्ठा कर लेते हैं जो चीज़ें हैं। इसमें इसके माध्यम से हम जो है वो जो बेसिकली जो मैथ होती है उसके जो थ्योरम वाले क्वेश्चंस होते हैं उसमें आपने देखा होगा अलग-अलग जो इन्फॉर्मेशन है वो दी, दी जाती हैं और उसके बेसिस पर हमें लास्ट में वो थ्योरम प्रूव करनी होती है। अलग-अलग जो एंगल हैं वो दे दिए गए होंगे, कुछ एंगल अंदर का बाहर का इस तरीके से, और लास्ट में बोला होगा ये प्रूव करके दिखाइए। तो ये क्या हुआ, अलग-अलग जो जानकारियाँ हैं उनको हमने इकट्ठा करना है, सिंथेसिस करना है, ओके। तो ये होती है। और लास्ट हमारे पास आज की जो विधि है that is called kindergarten method. ये आपका लेक्चरर एग्जाम के अंदर भी आई थी, मैंने कई बार बताई थी, और काफ़ी बच्चों ने तो गलत सही किया है, लेकिन एक आध ऐसे हैं जिनको हज़ार बार बोलो तभी भी वो गलती करते हैं। तो दोस्तों मैंने बताया था कि ये फ्रोबेल ने दी है किंडरगार्टन मेथड, ओके। और इसमें बेसिकली वो मानते थे कि बच्चा जो है वो एक बगीचे में जो फूल लगे हैं उन्हीं की तरह है और एक माली की तरह टीचर उनको सींच कर जो है बड़ा करता है, उनको फल फूल जैसे माली देता है पौधों को पानी पुनी और खाद, ये सब चीज़ें। तो उसी प्रकार टीचर का काम भी होता है और जो है बच्चा खुद ब खुद जो है सीखता है खेल के माध्यम से। तो इसके बाद जो है ये किंडरगार्टन जो है, ये जो स्कूल्स हैं, इनकी प्रथा चली थी। और आप जानते हैं आज की डेट में ये कितना ज़्यादा ज़रूरी हो गया था। हमारे टाइम पे तो उतना ज़्यादा था भी नहीं, लेकिन अब तो देखिए आप छोटे बच्चे तुरंत स्कूलों के अंदर जाते हैं, हालांकि वहाँ पे वो सिर्फ खेल कूद करते हैं। तो नई जो एजुकेशन पॉलिसी है उसमें इस पर भी विशेष जोर है। ओके, तो ये था दोस्तों हमारा आज का जो टॉपिक है, इसके अंदर हमने सारी की सारी टीचिंग स्किल्स और मेथड ये सब चीज़ें देख ली है। ठीक है, तो अभी के लिए इतना काफ़ी है भाई। Thank you so much, have a good day.